मौसम विभाग द्वारा जारी किए गए ताजा पूर्वानुमान के अनुसार 4 मई से प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ के एक बार फिर सक्रिय होने का अनुमान है। हालांकि इसका ज्यादा असर नहीं रहेगा। इस दौरान 4 व पांच मई को प्रदेश में कुछ एक स्थानों पर आंधी व आसमानी बिजली गिरने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान कुछ एक स्थानों पर वर्षा का अनुमान है। वीरवार को धूप के खिलने से तीन से करीब आठ डिग्री तक की वृद्धि दर्ज की गई है। बुधवार की रात शिमला की अपेक्षा सोलन और सुंदरनगर में ज्यादा ठंडी रही। शिमला का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री जबकि सुंदरनगर का 8.1 और सोलन का 8.6 डिग्री दर्ज किया गया है। न्यूनतम तापमान में 2 से 5 डिग्री तक की गिरावट दर्ज की गई है। सबसे अधिक गिरावट रिकांगपिओ व सेवबाग में 5 डिग्री से अधिक, कांगड़ा व मनाली में 4.5 डिग्री की आई है। अधिकतम तापमान में सबसे अधिक वृद्धि हमीरपुर में सात आठ डिग्री, कल्पा में सात डिग्री, मनाली, सोलन व रिकांगपिओ में करीब छह डिग्री की वृद्धि दर्ज की गई है। प्रदेश में तीन एनएच सहित चवालीस सड़कें यातायात के लिए बंद हैं। पंद्रह ट्रांसफार्मर खराब है, जिसके कारण बिजली आपूर्ति बाधित है। मौसम में फेरबदल के चलते सब्जियां भी प्रभावित हो रही हैं। शिमला में सब्जी मंडी के अलावा उपनगरों में बिकने वाली सब्जियों व फलों के दाम में 10 से 20 रुपए अधिक वसूले जाते हैं। विक्रेताओं का कहना है कि सब्जी मंडी से सब्जी की गाड़ी का किराया व ढुलाई के कारण अधिक दाम रखना हमारी मजबूरी होती है, लेकिन ग्राहकों को अधिक दाम चुकाने से उनका बजट बिगड़ जाता है। फेक न्यूज के जमाने में सतर्क रहिए। सही और सटीक खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Jagran.